सद्गुरु या सवाल अंजली का है? नमस्करम सद्गुरु अपने एक संदेश में आप कहते हैं कि हमें किसी व्यक्ति के आध्यात्मिक विकास को उनके बरताव से नहीं आखना चाहिए मैं इसे नहीं समझ पा रही हूँ क्योंकि मैंने हमेशा ये माना है कि जो लोंग दयालू और करुणा में होते हैं वे अध्यात्मिक रूप से विक्सित होते हैं क्या आप उस अंदेश का मतलब समझने में मेरी मदद कर सकते हैं? वैल देखिए एक समय था मेरे स्कूल के दिनों का एक हिस्सा मैं इसे एजुकेशन नहीं कह सकता लेकिन स्कूल जाने का समय मैं कुछ खास तरह की स्कूलों में था जहां moral science उनके शिक्षा का एक महतुपूर्ण हिस्सा था मैं मिश्नरी स्कूलों में था तो तो वो हमेशा हमें तीन जादूई शब्द सिखाने की कोशिश कर रहे हैं आपको 30 सेकेंड के अंदर मेरी दूसरी खासी के आने के इंतजार करना होगा वो नहीं आ रही है मुझे जाज के बाद सर्टिफिकेट मिल गया है ठीक है जादूई शब्द मुझे यकीन है कि आप सभी को वो जादूई शब्द सिखाए गए होंगे आप जानते हैं वो जादूई शब्द क्या है क्या नहीं ये सही क्रम नहीं है ये सौरी से शुरू नहीं होता आप क्या कर रहे हैं सौरी पहला शब्द नहीं है सौरी और थेंक यू ठीक है आप इस तरह की तरकीबे सीख सकते हैं मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको ये नहीं कहना चाहिए अगर जादू आपके भीतर हो रहा है और ये शब्द बाहर आएं तो ये शांदार है आप में कोई जादू नहीं है आपके पास सिर्फ शब्द है आपके पास अधिकार की भावना है लेकिन आप कहते हैं प्लीज इसका कोई मतलब नहीं है बहतर होगा कि कम से कम आप दिखाएं कि आप कौन है ओ प्लीज क्या मुझे ये मिलेगा और वैसे भी आप इसे छीन लेते हैं और फिर आप किसी को उनके पिछवाडे पर लात मारते हैं और फिर sorry कहते हैं इसका कोई मतलब नहीं है आप हर किसी से जो चाहे वो ले लेते हैं और फिर thank you कहते हैं जैसे कि उन्होंने इसे दिया हो नहीं इन शब्दों से ये पता लगने की उम्मीद की जाती है कि आपके पास अधिकार की कोई भावना नहीं है आप समझते हैं कि वास्तों में यहां कुछ भी आपका नहीं है यहां तक कि अगर आपको एक गलास पानी भी चाहिए तो आप कहते हैं प्लीज अगर आप वास्तों में इसे इस तरह से देखते हैं कि एक गलास पानी या भोजन का एक निवाला भी आपका नहीं है सवभाग्य से यह आपके लिए उपलब्ध है इसलिए आप कहते हैं प्लीज शांदार आप चाहे कुछ भी करें आप शायद किसी को चोट पहुँचा रहे हूं आप शायद किसी चीज की उपर कदम रख रहे हूं जाने में या अंजाने में तो अगर कोई आपको देखता भी है तो आप पूछते हैं सौरी, क्या हुआ अगर आप वैसा महसूस कर रहे हो तो और थैंक यू क्योंकि आपके अंदर अपनी रह में आई हर चीज के प्रतियाभार की भावना है सच में तो ये शब्द आ सकते हैं या ये किसी और तरीके से अभिव्यक्त हो सकता है जिसे आपके भीतर का जादू होना था वो केवल आपके बरताव में होता है यही ट्रैजडी है नैतिकतावादी समाजों की कि वे सारी सही चीजें करते हैं और उनके भीतर कुछ भी सही नहीं होता तो बरताव किसी की चेतना, किसी के विकास या किसी के रुपांतरन को तै नहीं करता तो अगर आपके पास एक आध्यात्मिक विकास का मतलब है कि एक ठोस कॉंक्रीट होने से कॉंक्रीट की तरह ठोस एक अलग व्यक्ति होने से आप थोड़े अधिक छेददार और अधिक समावेशी हो जाते हैं अपनी समावेशिता के कारण हो सकता है कि आप कई चीज़ें करें अगर चीज़ें आपकी समावेशिता आपकी कोमलता से हो रही हैं आपका प्यार भरा स्वभाव आपकी समावेशिता से उभर रहा है तो ये शांदार है लेकिन अगर ये कोई फॉर्मूला है जिसे आपने सीखा है कि आपको पता है कि ये चीज़ें करने से आप मनचाही चीज़ें पा सकते हैं दरसल हमें स्कूल में इसे इसी तरह से सिखाया गया था इन तीन जादूई शब्दों का इस्तमाल कीजे आपके लिए चीज़ें होंगी तो आप जाते हैं और कहते हैं प्लीज जैसे ही आपको कुछ मिलता है आप पीछे मुड़ते हैं और कुछ और कहते हैं ये मेरे आस-पास हो रहा था तो आपका बरताव ये तै नहीं करता कि आप कौन है लोग बरताव को बहतर कर सकते हैं लेकिन वो जो हैं उसे रुपांतरन की जरूरत है मूल रूप से रुपांतरन का मतलब है कि आपको अपनी सीमा का जो एहसास था कि मैं यह हूँ यह बढ़ गया है रुपांतरन बस यही है रूपांतरण का संबंद समाजिक बरताव से नहीं है रूपांतरण ये है कि अगर आप यहां बैठें तो सिर्फ यही मैं था लेकिन अब मैं क्या हूँ वो इससे कहीं ज्यादा बड़ा हो गया है बस इतना ही उसके कारण आप जिस भी तरह से बरताव करें मुझे उससे कोई दिक्कत नहीं है लेकिन समावेशिता होनी चाहिए क्योंकि इंशूरिंस के तुलना में इंक्लूजिवनेस बहतर है जब आप किसी चीज को खुद के एक हिस्से के रूप में देखते हैं तो थैंक यू, प्लीज, सॉरी और ऐसी चीज़ों का क्या महत्व है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि जब आप दूसरे को खुद के रूप में देखते हैं मैं हर किसी के साथ वैसा ही बरताव करता हूँ जैसा मैं खुद के साथ करता हूँ कठोर अगर मैं खुद के साथ ऐसे अच्छे से बरताव कर रहा होता तो मैं आप के साथ भी ऐसे ही बरताव करता चुकि मैं खुद के साथ सक्ती से पेश आता हूँ मैं आप के साथ भी सक्ती से पेश आ रहा हूँ चलेगा या आप चाहते हैं कि मैं अच्छा बन जाओं Please, मैं इसे शुरुवाती कारिक्रमों में कहता हूँ मैं हमेशा कहता हूँ कि Please अपनी आखें बंद करें Hello, मैं कहता हूँ क्योंकि मुझे पता है कि आपको अपनी आखें बंद करने में कढ़िनाई हो रही है मैंने कहा प्लीज अपनी आखें बंद कीजे आप सम्यमा में आते हैं और वहाँ भी आप चाहते हैं कि मैं प्लीज कहूँ मैंने कहा अपना मुँ बंद करो और बैट जाओ तब तक आपको इसका महत्व समझ लेना चाहिए अभी ये बस दूसरा या तीसरा तिन है लॉकडाउन का पहले दिन आपको समझ नहीं आया अब तक आपको समझ जाना चाहिए कि इसका क्या मतलब है अब हम ये नहीं कह सकते कि प्लीज 6 फूट की दूरी बनाए रखें हमारे पास 6 फूट की छड़ी है और हम आपको इस तरह से धक्का देंगे क्योंकि अगर तीन दिनों में भी आपको समझ नहीं आया कि 6 फूट क्या है हेलो ये समझने में तीन दिन नहीं लगते कि 6 फूट क्या है भले ही आप अनपढ़ हो आप इसे समझ सकते हैं आपको किसी गणित के डिगरी की ज़रूरत नहीं है तो अब सरकार ने सेना को तयार रखा है कहीं अगर आप अभी भी न समझ पाए हों कि 6 फूट क्या है हाँ एक बार ऐसा हुआ क्या हुआ तो एक दिन शंकरन पिल्लाई घार आए उनकी पत्नी ने उनके 12 साल के लड़के के बारे में शिकायत की कि ये लड़का मेरी बात नहीं सुन रहा है तुम्हें इसे अभी ठीक करना होगा तो शंकरन पिल्लाई लड़के को खोजने लगे लड़का बगीचे में छुपा हुआ था उन्होंने उसे कानों से पकड़ा और कहा बेवकूफ क्या तुम्हें लगता है कि तुम मुझसे बहतर हो जो तुम अपनी मा की बात नहीं सुनते तो आपका बरताव अगर आप समाज में रहना चाहते हैं तो हाँ बेशक आपको अपने बरताव को नियंतरित करना होगा क्योंकि ये सिर्फ आपके बारे में नहीं है ये आपके आसपास के हर इंसान के बारे में है लेकिन हम अच्छे बरताव के रूप में जिस चीज की उमीद कर रहे हैं उसका मतलब कुछ खास शब्दों का प्रयोग करना नहीं है कुछ खास चीजें करना और कुछ खास चीजें न करना नहीं है नहीं, हम इस चीज की उम्मीद कर रहे हैं कि अगर आप इस हॉल के अंदर आते हैं यहां पचास लोग बैठे हुए हैं आप अपने हर कदम और अपनी हर सांस में परवाह करते हैं आपकी परवाह इन पचास लोगों के लिए है या सिर्फ अपने लिए बस यही माइने रखता है अगर आपकी परवाह यहां बैठे सभी पचास लोगों के लिए है फिर आप एक तरह से बरताव करेंगे अगर आपकी परवाह सिर्फ खुद के बारे में है फिर आप दूसरी तरह से बरताव करेंगे आपको बस इसे ही ठीक करना है आध्यात्मिक प्रक्रिया कोई समाजिक चीज नहीं है ये एक ऐसी चीज है जिसे आप अपने भीतर करते हैं चुनकि आपके भीतर कुछ बदल गया है इसलिए आप दुनिया के साथ भी एक खास तरह से पेश आते हैं कई सारे आध्यात्मिक लोग बहुत ज्यादा विक्सित इंसान उनके पास समाजिक होनर नहीं था इसलिए उन्होंने खुद को समाज से दूर रखा आपने सद्गुरु श्री ब्रम्हा के बारे में सुना है उनके पास कोई समाजिक होनर नहीं था धेर उसमस्याएं इस बार हम थोड़े समाजिक हुनर के साथ आए है हाँ, मैं बढ़ियां कर रहा हूँ अभी भी कुछ लोगों के साथ थोड़ा टकराव है लेकिन ऐसे लोग हमेशा होते है ये इस बात का संकेत है कि हम सही रास्ते पर है कि हम दुनिया में सही चीज़ें कर रही है क्योंकि अगर वो लोग आपकी तारीफ करते हैं तो आप कुछ ऐसा कर रहे होंगे जो वागई गलत है तो जरूरी नहीं है कि किसी के आध्यात्मिक प्रगती उनके बरताव से आखी जाए अब इसे गैर जिमेदाराना बरताव का लाइसेंस मच समझे ये कहकर कि मैं आध्यात्मिक हूँ दुनिया में इस बिरादरी के लोग भी मौझूद हैं चुँकि वे आध्यात्मिक हैं उन्हें लगता है कि हर किसी को उन्हें समझना चाहिए वे अजीबो गरीब चीज़ें करेंगे और हर किसी से उसे समझने की उमीद की जाती है नहीं नहीं वो तरीका नहीं है क्योंकि आध्यात्मिक प्रक्रिया का मतलब है कि आपकी पहचान अपनी भौतिक प्रकृति से नहीं है आपकी पहचान उस आयाम पर चली गई है जो भौतिक नहीं है जब आपकी पहचान भौतिक नहीं रहती फिर चीजों को करने का आपका कोई विशेश तरीका नहीं रहता आप उसे वैसा करेंगे जैसा जरूरी होगा कोमल तो कोमल, कठोर तो कठोर शांदार तो शांदार, बुरा तो बुरा चाहे जैसा भी परिस्थिती की मांग जैसी भी हो आप उसी तरह रिस्पॉंड करेंगे क्योंकि आपकी पहचान अपनी शाररिक और मानसिक प्रक्रिया के साथ नहीं है आपकी पहचान आप जो हैं, उसके भौती कायाम से परे चली गई है तो आपके पास एक आजादी होती है सब भी बरताव का मतलब है कि आप जमे हुए हैं एक खास तरीके से होने के लिए यानि आपने अपनी आजादी खो दी है अपनी आजादी से जब अच्छे बरताव की जरूरत होती है तो आप शांदार होते हैं जब आपको बुरा बनने की जरूरत होती है तो आप बुरे होते हैं जिसकी भी जरूरत होती है आप उसी के अनुसार पेश आते हैं मान लीजे कि आप गाड़ी चला रहे हैं और अभी चलती रहती है Please कोई response नहीं हे वो थोड़ा सा आप एक छड़ी उठा कर कहिए फिर वो रास्ते से हटेंगी क्योंकि उन्हें ये समझ नहीं आता कि आप ये क्या प्लीज प्लीज बोल रहे है अब आप भैंस के साथ बुरा बरताव करने की कुशिश नहीं कर रहे है अगर भैंस को पता होता कि मीठे शब्द क्या होते है तो आप बस वो कहते आप भैंस से मीठी बाते कहते लिकिन उसे वो समझ नहीं आता उसे ये समझ में आना चाहिए कि आपको उसका अभी वहां खड़े होना पसंद नहीं है आपको उसे ये समझाना होगा उसे उस सड़क पर नहीं होना चाहिए जिस पर आपको जाना है आप उसे समझाईए आपको जाकर उसकी पिटाई नहीं करनी है लेकिन आपको कम से कम थोड़ा शोड़ तो मचाना ही होगा वरना वो नहीं हिलेगी क्योंकि उसे समझ नहीं आता तो किसी बच्चे से बात करते समय आप इसे एक तरह से करेंगे किसी बड़े व्यक्ति से बात करते समय आप किसी दूसरी तरह से करेंगे जाने पहचाने व्यक्ति के साथ एक तरह से, अंजान व्यक्ति के साथ दूसरे तरीके से, हमारा बरताव परिस्थिती की मांग के अनुसार होता है अब आपने खुद को फिक्स कर लिया है, मैं ऐसे ही बरताव करता हूँ, यहां तक कि अगर परिस्थिती उसके लिए अनुकूल ना हो, फिर भी आप वही चीज़ें करते हैं, इसका क्या तुक है, कोई भी काम जो उस परिस्थिती के लिए उचित नहीं है, जिसमें आप पूर्ण हैं कि हम अपने कारियों को तैन ना करें, हम बस ये तै करें कि हम कौन हैं, यही बात, नहीं, मैं इन चीज़ों का विद्वान नहीं हूँ, लेकिन ये बात मेरे साथ चिपकी हुई है, क्रिश्ण ने कहा था, योगस्थः कुरु कर्मानी, पहले खुद को योग म स्थापित कीजिये, यानी, खुद को स्थापित कीजिये, अपने अलग इनसान होने के भाव में नहीं, बलकि स्रिष्टी के साथ अपनी एक रूपता में, और फिर कार्य कीजिये, इसका मतलब है कि आप पूरी तरह से एक रूपता में हैं, फिर जिसकी जरूरत हो, वो मुझे इससे कोई दिक्कत नहीं है